हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है स्वाद। तुम्हें तो हर चीज़ में कमी निकालने की आदत है। उषा ने इतने अच्छे आलू के पराठे बनाए हैं, लेकिन तुमने तो कसम खाई है कि तुम्हें तो कमी निकालनी ही है, उसकी बनाई कोई चीज़ तुम्हें पसंद नहीं आती। आज जब पारुल ने अपनी कुक से आलू के पराठे बनाने को कहा तो उसने मोटे मोटे से पराठे बनाकर रख दिए। रात को जब शरद और पारुल खाना खाने बैठे तो पारुल बड़बड़ाने लगी, कैसे पराठे सेके हैं, कच्चे पक्के से पराठे सेक रखे हैं, बिल्कुल स्वाद ही नहीं है इनमें। पारुल की इसी बात पर शरद झुंझलाने लगा, पारुल तुम नौकरी पेशा हो, थोड़ा बहुत सहन करना पड़ता है। अब मम्मी के पास नहीं रहती तुम, जो मम्मी बनाकर खिला दें। हमेशा मम्मी के हाथों के स्वाद की तुलना कुक से मत किया करो। शरद आप नहीं समझोगे। आपको शायद आदत हो गई है कुक के हाथों का खाना खाने की, लेकिन मैं तो मम्मी के हाथों का स्वाद भूल नहीं पा रही हूँ। मम्मी के हाथ के बने आलू के पराठे तुम खाओगे तो तुम भी कहोगे कि क्या लाजवाब स्वाद है। पतले पतले करारे आलू के पराठे, वाह मज़ा ही आ जाता है वो खाकर तो। पारुल तो जैसे अपनी ही दुनिया में खो गई। लेकिन पारुल, मैंने तो सुना है तुम खाने में बहुत नखरे दिखाती थी, मम्मी की बनाई हर चीज़ में कमी निकालती थी। हाँ शरद, तुम ठीक कह रहे हो, जब तक मम्मी के पास रहती थी शायद उस स्वाद को पहचान नहीं पाई, जिसमें पाक कला के गुणों के साथ सबसे ज़रूरी गुण प्यार का मिला होता था। माँ के हाथों के उस प्यार में हर चीज़ स्वादिष्ट लगती है, चाहे फिर वो आलू के पराठे या दाल रोटी हो। अब उस स्वाद को तरस गई हूँ। उस समय मैं मम्मी के बनाए खाने से ज़्यादा अच्छा बाज़ार के खाने को मानती थी, लेकिन अब समझ आता है मम्मी के अलावा कोई भी वैसे प्यार और मनुहार से नहीं खिला सकता। माँ के हाथों के स्वाद को मिस करती हूँ मैं। कहते हुए पारुल की आंख में आंसू आ गए। कुछ दिन बाद पारुल का अपने मायके जाना हुआ। उसकी मम्मी ने बेटी दामाद की आवभगत में बाजार से बहुत सा नाश्ता मंगा रखा था, जो उनकी बेटी और दामाद को पसंद था। ढोकला, समोसा, पकौड़े, मिठाई, कचौड़ी और भी बहुत कुछ। जब सब नाश्ते की टेबल पर आए तो मम्मी पारुल के सिर पर हाथ फेरते हुए बोली, देख तेरी पसंद की सारी चीज़ें मंगाई है। पारुल ने सब सामान देखा, इतना सब कुछ था, लेकिन उसमें माँ के हाथों के स्वाद की कमी थी। वो सब टेस्टी चीज़ें जो उसे शादी से पहले पसंद आती थी, आज बेस्वाद दिखाई दे रही थी। माँ ने ज़बरदस्ती उसकी प्लेट में समोसा रखा तो उसकी आंख से आंसू बहने लगे। क्या हुआ मेरी बच्ची, कोई बात परेशान कर रही है तो मुझे बता। मम्मी जी, आज पारुल आपके हाथों के प्यार और स्वाद को मिस कर रही है, इसे आपके हाथ के बनाए आलू के पराठे खाने थे। पारुल की बात सुनकर मम्मी हंसने लगी। छोटी बहन को इशारा किया, कुहू भागकर रसोई में गई। वापस आई तो उसके हाथों में कुछ था। मम्मी ने कैसरोल पारुल के आगे रखा। पारुल ने खोला तो उसमें गर्मा गर्म आलू के पराठे थे। पारुल खुशी से चिल्लाई और झट से एक पराठा उठा लिया।
वाह, क्या स्वाद है, कितना मिस कर रही थी इस स्वाद को। पराठे का एक टुकड़ा मुंह में डालकर पारुल बोली, मम्मी आपने पराठे बनाकर रखे थे तो ये सब सामान क्यों? क्योंकि मुझे पता था भले ही तुम कुछ भी कहती रहो, लेकिन मेरी लाडली को मेरे हाथ के बनाए स्वादिष्ट पराठे ही पसंद हैं। देख लिया शरद, मम्मी का प्यार। पारुल, दुनिया की हर माँ अपने बच्चों को ऐसे ही प्यार करती है। वो अपने परिवार के खाने में अपना प्यार डाल देती है और हर बच्चे को किसी के भी हाथ से ज़्यादा अपनी माँ के हाथों से बने खाने में ही स्वाद आता है। लेकिन वो ये बात तभी महसूस करता है जब वो उस स्वाद से दूर चला जाता है। अब पराए घर जाकर तुम्हें मम्मी के हाथों का स्वाद याद आया, अब तुम्हें इसके लिए तड़प महसूस हुई तो आज इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ गया। मम्मी ने पारुल से कहा तो वो अपनी मम्मी के गले लग गई। अरे हमें भी तो दो पराठे, कुहू और शरद ने कहा तो पारुल ने पूरा कैसरोल उठा लिया। नहीं, आज तो ये सिर्फ मेरे हैं, कहकर वो कैसरोल लेकर कमरे की तरफ भागी। शरद और कुहू उसके पीछे भागे। मम्मी भी बच्चों का ये प्यार देखकर खुशी से भाव विभोर हो गईं। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।